दोस्तों आज हम आपके सामने लेकर आए हैं zebronics का नया Zeb Juke Bar 3902 sound bar with subwoofer. साथ ही साथ आपको इसमें Virtual 5.1 का सपोर्ट भी मिल जाता है। सारी डिटेल्स आपको बताएंगे, साथ ही साथ इसका डेमो भी करके दिखाएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने के पहले जो लोग नए हैं वो नीचे दिया हुआ सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और मुझे अपना बंधु बना दीजिए। दोस्तों मैं हूं मनु, आपका ShoppingBandhu। लगे हाथ शुरू करते हैं। दोस्तों ये है zebronics Juke Bar 3902 का बॉक्स। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैक्सिमम Output 100 वाट का आपको मिलने वाला है। मैक्सिमम सपोर्टेड मेमोरी साइज 32 जीबी का है। साथ ही साथ subwoofer और soundbar के डायमेंशंस आपको देखने को मिल जाते हैं। मैक्सिमम वेट इसका 2.85 केजी दिया हुआ है। मल्टी कनेक्टिविटी ऑप्शंस के साथ आता है, Bluetooth 5.0, HDMI ARC port, optical, USB और ऑक्स का सपोर्ट भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। Virtual 5.1 का एक्सपीरियंस आपको इस soundbar देने वाला है और साथ ही साथ subwoofer ड्राइव का डायमेंशंस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए अभी इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। ऑलराइट, अनबॉक्सिंग हो गई है और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको काफी बढ़िया सा soundbar देखने को मिल जाता है। ऊपर पियानो ब्लैक फिनिश दी हुई है, साथ ही साथ ग्रिल भी काफी सुंदर लग रहा है। zebronics की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको साइड में देखने को मिल जाती है। पीछे के साइड आपको सारे के सारे पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, aux, optical, HDMI ARC, USB, DC in और subwoofer के लिए आउटपुट भी यहाँ पे मिल जाता है। दो हुक्स दिए हुए हैं बेसिकली वॉल माउंट करने के लिए और साथ ही साथ नीचे आपको दो रबर पैडिंग भी मिल जाती है। अगर आप इसे टेबल पे रखते हैं तो ये वाइब्रेट नहीं होगा इस रबर पैडिंग की वजह से। तो ये काफी बढ़िया चीज यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। साइड में आपको यहाँ पे बटन्स मिल जाते हैं, फिजिकल बटन से काफी बढ़िया फीडबैक मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको ऑन एंड ऑफ बटन है, plus volume plus minus volume minus button यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर मैं subwoofer की बात करूं तो यहाँ पे आपको एमडीएफ का subwoofer मिल रहा है, यानी कि वुडन subwoofer है। काफी बढ़िया क्वालिटी आपको यहाँ पे सुनने को मिलने वाली है, बीट्स काफी लाउड आपको मिलने वाले हैं। यहाँ पे ये वायर्ड है और वायर काफी लंबी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पे आपको पावर अडेप्टर भी मिल जाता है। अगेन इसका जो लेंथ है वो मुझे इतना ज्यादा नहीं लग रहा है। आपको रिमोट भी मिल रहा है और रिमोट में आपको कई बटन्स देखने को मिल जाते हैं। आपको इनपुट के लिए बटन है, म्यूट बटन आपको मिल जाता है, volume up, volume down, reset, treble बढ़ाने के लिए, बेस बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ इक्वलाइजर का बटन भी मिल रहा है। तो काफी डिटेल्ड रिमोट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको वॉल माउंट करने के लिए एक वॉल माउंट किट भी दिया हुआ है, कुछ स्क्रूज भी यहाँ पे मिल जाते हैं। आपको एक ऑक्स केबल भी मिल रहा है, again which is a very thoughtful thing, क्योंकि कई बार आपको ऑक्स केबल कोई ब्रांड नहीं देता है, यहाँ पे आपको ऑक्स केबल भी मिल रहा है। एंड फाइनली यहाँ पे आपको एक स्कैन भी मिल जाता है, स्कैन कोड भी मिल जाता है, जिससे आप इसका यूजर गाइड चेकआउट कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है।
Now you're in the middle of this uh, this strange time where you're selling your houses. You say you don't want any material possessions, and I've been seeing all that, and I've been really excited to talk to you about this because it's an interesting thing to come from a guy like yourself.
Yeah.
Like, why are you doing that?
I'm slightly sad about it, actually.
तो दोस्तों आपको ऑडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, लेकिन अगर आप मुझसे पूछते हैं तो मैं इस पैकेज को कहूंगा छोटा पैकेज बड़ा धमाका। यानी कि यहाँ पे आपको साइज काफी छोटा देखने को मिलता है, साउंड बार काफी छोटा और लाइट है, साथ ही साथ subwoofer तो वाकई में बहुत ही छोटा लगता है और बहुत ही लाइट है, जैसे आप देख सकते हैं दो उंगली से भी आप इसे उठा सकते हैं। लेकिन जो ऑडियो Output आपको मिल रहा है वो काफी बढ़िया मिल रहा है। 100 वॉट का आपको कंप्लीट ऑडियो Output मिल जाता है, जिसमें से 40 वॉट आपको साउंड बार में से मिलता है, 20-20 वॉट के दो speakers हैं और 60 वॉट 60 वॉट आपको यहां मिल जाता है, subwoofer में से मिल जाता है। अच्छा खासा रिमोट आपको देखने को मिल जाता है, काफी बटन्स है, डिटेल्ड रिमोट है। जिस प्राइस पॉइंट पे आपको ये मिल रहा है मेरे हिसाब से 4000 के रेंज में आपको ये मिल जाता है। अगर आप कार्ड वगैरह यूज करेंगे तो आपको और भी सस्ते में मिल जाएगा। अमेजॉन पे ये मिल रहा है, Best Buying Links मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। तो जिस प्राइस पॉइंट पे आपको ये मिल रहा है उसके लिए तो ये कंप्लीटली मैं कहूँगा वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि ढेर सारे कनेक्टिविटी पोर्ट्स भी आपको मिल रहे हैं। अगर आप इसे टीवी के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो H D M I ARC port use कर लेना। साथ ही साथ आपको ब्लूटूथ का रेंज भी काफी अच्छा मिल जाता है, 10 से 15 फीट में भी आपको कनेक्टिविटी टूटती हुई नजर नहीं आने वाली है। तो यहाँ पे आपको काफी बढ़िया कनेक्टिविटी ऑप्शंस आ रहे हैं, अच्छा खासा रिमोट भी देखने को मिल रहा है, ऑडियो Output 150-200 स्क्वायर फीट कमरे के लिए परफेक्ट रहेगा, लाउडनेस भी यहाँ पे आपको अच्छी मिल जाती है और साथ ही साथ ये काफी पोर्टेबल भी मैं कहूंगा, काफी पोर्टेबल, काफी लाइट भी है। एक दो मिसेस मैं कहूंगा यहाँ पे अगर एक डिस्प्ले होता तो बेटर होता, स्पेशली कौन सा इक्वलाइजर मोड में चला रहा हूँ वो मुझे अगर देखने को मिलता है तो बेटर होता। बेस कितना बड़ा हुआ है, ट्रेबल कितना बड़ा हुआ है, ट्रेबल कितना कम है, ये अगर मैं देख सकता, वॉल्यूम कितना बड़ा हुआ है ये अगर मैं देख सकता तो ये बेटर होता। तो एक एलईडी डिस्प्ले ऑप्शन ये मिस कर रहा है, लेकिन इसके अलावा स्पेशली जिस प्राइस पॉइंट पे आपको ये मिल रहा है उसमें मुझे लगता है ये वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन है। अगर आपको कोई सवाल सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप अपने सवाल सुझाव वहां पे डाल सकते हैं। कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब दूं। इस वीडियो को यहीं पर अंत करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाकर फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, स्टे हेल्दी, स्टे मोटिवेटेड, जय हिंद।